नमस्कार स्वागा थे आप सबका हमारे खास कारिकम देश देशांतर में मैं हूँ कवीन सचान धिवाली से पहले सुप्रीम कोट ने देश भर में पटाकों की बिक्री और पटाके चलाने पर रोग तो नहीं लगाई लेकिन इसके लिए कुछ शर्ती और नियम बना दिये हैं सुप्रीम कोट ने तैट डेसिबल से ज़ादा लिमिट वाले पटाकों की बिक्री पर रोक लगा दी है आनलाइन पटाकों की बिक्री भी नहीं हो सकेगी सुप्रीम कोट ने केंद्र और राजी सरकारों को निर्देश जारी किये हैं जिसमें कम देसिबल वाले पटाकों की ही बिक्री की इजाज़त की बात कहीं गई है और सिर्फ लाइसंस धारी ही पटाके बेच सकेंगे साथ ही सुप्रीम कोट ने देवाली पर रात आट बज़े से दस बज़े तक ही पटाके जलाने की अनुमत दी है और किस्मस और नीवियर में सिर्फ 35 मिनट और ये समसीमा 11 बचकर 15 मिनट से रात 12 बचकर 30 मिनट के बीच की होगी समझेंगे कि सुप्रीम कोट का ये जो फैसला है इसका दायरा कहां पर क्या है और इसे हम कैसे लागू कर पाएंगे और नियमों और शर्तों के साथ पटाकों की बिक्री या जलाने के बाद क्या इसके बढ़ते प्रदूशन के खत्रे से हम रोप पाएंगे हमेरे साथ कई खास में महाने अमेद भंडारी हैं जो की याज़का करता है वकील हाब सुप्रीम कोट में अपका हमेरे साथ प्रफेसर सी के वाचने हैं मशूर परावनविद हैं आपका स्वागत है आज यह दूआ हमारे साथ हैं पूरु सची वाड़ी जरु द्यूग मंतर आले दूआ साथ बहुत दूआ स्वागत आपका शुरुआत मैं करना चाहूंगा हमें धन्डारी यह आपका कि जो आपकी याजका थी बेसिक इसमें मांग तो यही थी कि पूरी तरीके से पाबंदी लगाई जाए पटाकों को लेका अगर मैं गलत नहीं हूँ जो कोट ने कहा है वो मोटे मोटे तौर पर क्या डेडलाइन है या फिर क्या गाइडलाइन है क्या नियम शर्ते हैं मैं आपको यहां बता दूँ कि हमारी प्रेशन जो थी उसे फटा को पर नहीं थी फटा के इसमें एक प्रेयर थी एक हमने इसमें प्रेयर की इसमें हमने यह भी कहा था कंस्ट्रक्शन से जो पॉलूशन हो रहा है उसे भी रोका जाए हमने यह भी रिक्वेस्स की थी उसके स्टेट में वो भी न हो यह सुप्रीम कोट ने 2015 में कहा कि क्यों कि आपने सप्टेंबर में याची का दायर की है और दिवाली बिलकुल सामने है तो हम पहले फटाकी का मिलेंगे और उसके बाद ने सुप्रीम कोट ने बाकी फैक्टर छोड़ दी है पर वो अभी भी कायम है अचीट का नने एथियासिक है कि सुप्रीम कोट ने माना है कि यह मेजर कारण है इसके साथ में और भी कारण है पर फटाके और पर पारेव फैफियस से तो पौंट फाइफ लेवल जो निकलती है उसे इतना ज्यादा नुकसान पहुंचता है उसको कभी ठीक नहीं किया ज जो की काडियोलोजिस्ट थे, पल्मनोलोजिस्ट थे, उन्होंने कहा था कि एक बार लंग्स में ये 2.5 चला जाए, तो इसको किसी भी तरीके से ठीक नहीं किया सकता है। और यहां समझना जुरूरी ये होगा कि 2.5 पीम लेवल है क्या। इन चारों को उन्होंने कंसल्ट किया और एक एफिडेविट फाइल किया। उसमें उन्होंने कहा कि फटाके अब जो बजार में हैं वो ठीक नहीं है। हमारे दिमाग में और हमारा एक ऐसा सोच है कि हम ऐसे फटाके बनाएंगे जो कि ग्रीन फटाके होंगे जिसमें एमिशन लेवल कम होगा और जिसमें एमिशन लेवल और डेसिबल भी लिमिट होगा। यह एक में प्रोवाइड़ है और डेसिबल पैसो इसमें अथॉरिटी है वो डिसाइड करेगी कौन से केमिकल यूज कर सकते हैं कौन से केमिकल यूज नहीं कर सकते हैं। बरहाल बेरियम एक केमिकल है जिसको कम्प्लीटली बैन कर दिया है मर्करी लेड कम्प्लीटली बैन है अल्रेडी तो उन्होंने कहा था यह कोई भी केमिकल फटाके बनाने में यूज नहीं किये जाएंगे ऐसे यूज किये जाएं जिसके जिसका 2.5 लेवल जब छूटे तो कम हो in comparison to यह सब तो सुप्रीम कोर्ट ने यही कहा है कि यह फटाके एक सबते भर में आएंगे सबते भर में इसकी गाइडलाइन्स दी जाएंगी फटाके बनेंगे वो सारे फटाके जो बन चुके हैं जो इस गाइडलाइन्स के मद्धि अगर कुछ भी हमारे निर्ने के खिलाफ या उसके अनुसार नहीं होता है तो आप परसनली लाइबल होंगे कंटेम्ट के इस निर्ने का इस सुप्रीम कोट ने कहा है दुआ साब मैं यहाँ पर आपको लाना चाहूँ क्योंकि जिस तरीके से अमिज जी ने बताया कोट का पूरा आदेश और जो गाइडलाइन्स आ हम कहूँ कि जो नियम शर्तें कोट ने कही हैं ऐसे में जो ट्रेड हैं वो मंगा सकते हैं और अगर वो मंगाते हैं तो बेचने के यहाँ पर पामिट उनके पास नहीं होगा तो यह क्या है यह एक मैं कहूं कि ओपन एरिया है यहाँ पर अभी खाली जेगर छुटी हुई है या फिर नए डारेक्टरी उसके बाद ही इन्हें लागू करना नहीं मुझे लगता है कि जो आज सुप्रीम कोट ने कहा उसके अनुसार अगर आप कोई चीज बेच नहीं सकते तो आप किस कारण हिंदुस्तान में उसे लाएंगे आपना खर्चा क्यों करेंगे अगर अलाउड भी है पर यह भी कुछ समय की बात है कि अपनी इंपोर्ट पॉलसी में ये भी बंदन डाल दिया जाएगा कि जब तक जिसको आपने कहा कि ग्रीन पटाके हैं ग्रीन पटाकों के इलावा दूसरा कोई देश में नहीं आपाएं अब ग्रीन पटाके जो आज का ओर्डर है उसके हिसाब से उन्होंने कौन सी केमिकल यूज होती है पेस करेगी साथ ये भी देखां सीपीसी भी और स्टेट की जो एजिंसीज हैं वो जरूर अपनी निग्रा नहीं रखेंगी कि उनके नौइस लेवल कितनी है और उनका जो एमिशन एयर एमिशन होता है कितना है पुलिस वाले को देखना पड़ेगा ये दोनों चीजे कि जी एक कि ये ग्रीन है के नहीं और दूसरा वो अपनी जो ठराई जगा है Community जगा है common जगा है वहीं पर इसका इस्तमाल हो रहा है और वो समय का बंदन है के नहीं कि जो समय के बंदन के अनुसार अज़ रखा है आट से दस बज़े और ग्यारा पंशबं से साड़े बारा बज़े और फाइनली उनको देखना है सो एसे जो की जिम्मेदारी बहुत हो जाएगी जो पठाके बेच रहा है उसके पास लाइसेंस है के नहीं मेरे हिसाब से ये सब चीजे स्वागत का हमें स्वागत करना चाहिए कारण अभी तक हमने यही देख के कि ये तो लोगों की खुशी है कुशी के प्रतीक है पठाके बजाना भगवान का रिलिजियस के साथ जोड़के सुप्रीम कोट ने कहा है कि हम किसी भी रिलिजियस मामले में नहीं जा रहे हैं हम ये कह रहे हैं कि देश के लोगों की सेहत के लिए देश के लोगों की सेहत के लिए बुडों की सेहत के के लिए बहुत जरूरी है कि वो जो हवा सांस लेते हैं वो स्वच्छ हो और साथ साथ जो लोगों को और कोई नॉइस प्रियूशन से उनको कोई और कोई कश्च ना हो मेरे हिसाब से यह गाइडलाइन्स आएंगी यह सब चीज़े गाइडलाइन्स में लिखी जाएंगी आय आप से इंपोर्ट की परमीशन हो चीए लेकिन वाशन साथ सवाल है कि जतनी नियम शर्तें लगाई हैं जमीन पर अगर हम उतारने की बात करेंगी यह कितना आसान यह कितना मुश्किल होगा क्योंकि जो जिस फाइनली अल्टिमेट एजिंसी जो है यानि कि स्थानी पुलि जो आदेश आया है और जो हाईकोर्ट ने जो आदेश दिया है यह तो अपने आप में बहुत अच्छा है और स्वागत के लाइक है और इसका हमें सब को स्वागत करना चाहिए आपको यह जानके मतलब यह सरविधित है कि हमारे देश के अंदर प्रोशन की समस्या वाई प और खासतोर से दिवाली के मौके पर तो इसका स्थर बहुत जादा बढ़ जाता है और इसकी वज़े से सांस बगरा लेने में बहुत दिक्कत आती है अब सवाल यह है कि जो नियम बनाए हैं और जिस तरीके से गाइडलाइन दी गई है इसको पूरी तरीके से इंप्लीमेंट करने के लिए और मौनिटर करने के लिए हमारे पास में कितना संसादन हैं और कितने बड़े समझदार लोग हैं जो इस छोटे से समय में इसको आंकल एक्जामिन कर सकते हैं और देख सकते हैं तो इसके लिए मैं समझता हूँ कि हमको बहुत जागरूप होना पड़ेगा हमे जो पुलिस फोर्स है, उसको भी सचेत करना होगा, उनको थोड़ी ट्रेनिंग भी देनी होगा, किस तरह के से पटाके की जाँच करेंगे, कि ये ग्रीन पटाका है या नहीं है, अभी ग्रीन पटाके मार्केट में तो है नहीं, लेकिन उनकी आने की बहुत बड़ी उम्मीद है जहां तक के इंपोर्ट करने का सवाल है उसके उपर तो बेन स्वेमी लग गया क्योंकि वहां के पटाके तो ग्रीन पटाके हैं ही नहीं जो खास तोर से अभी तक इंपोर्ट किये गए हैं और जो लोग लाइसंस लेके इसको बेचेंगे वहां पर सबसे बड़ा कंट्रोल की जरूरत है कि वह कोस ताइब के पटाकों का स्टाप करते हैं और किस ताइब के पटाके बेचते हैं तो जब सेल पॉइंट को हम अच्छी तरीके से नियत कर पाएंगे तो मेरे खाल से इस्तेमाल करने वालों के बारे में हमाँ थोड़ी सी चिंता रहे इस सिर्फ कि उन्होंने समय सीमा रखी है या नहीं ये सबसे बड़ी बात होगी लेकिन इस वक्त जो CSIR की लिबाटरी है और जो पलूशन कंट्रोल है और दूसरे PSO वो सब ये देख रहे हैं कि किस तरीके से हम इसकी गाइडलाइन बनाएं और किस तरीके से इन पठाकों को हम नियमित करने के लिए बताएं और कहां पर ये बनेंगे तो अभी तो ये मार्केट के अंदर नहीं हैं लेकिन क्या इतने छोटे से समय में आप आएंगे किस तरीके से ये बहुत बड़ी मॉनिटरिंग हो होगी कौन अपनी छट में चलाएगा नहीं चलाएगा या सिर्फ एक जो कॉमन प्लेस है वहीं पर ये चलेंगे इन सब को देखने के लिए एक बड़ी भारी निग्रानी करने वाली फोर्स की ज़रुएत बड़ा सवाल है कि क्या जो पटाके एविलेबल हैं जो मार्केट म कि आपका गुता जी जब सुप्रीम कोट ने कहा कि भी ग्रीन पटाके ही जलेंगे लिमिट कर दिया तेटी को डिसिबल वह एक फिक्स कर दिया है केमिकल के बारे मेंं फिक्स कर दिया या है अब आप लोगोंके लिए यह रास्ता कितना आसान ये मुश्किल है देवाली को देखते हुए और इसे कैसे लागू करेंगे? कभिंदर जी मेरा कैना यह एए कि यह जो इन्होंने आज तैस्टरिक को सुप्रिम कोोड मानने सुप्रिम कोड का जो ओर्डर आया है हम इसका बहुत स्वागत करते हैं हर्दय के साथ इनका अभिननन करते हैं कि इन्होंने हमारी भावनाओं को हिंदुओं की भावनाओं को सारे देश की भावनाओं को समझते हुए यह भैसला दिया है और दूसरी बात है कि यह ग्रीन पठाका जो शब्द है यह आज पहली बार हम सब भी लोग सुन रहे हैं इसकी कोई definition मेरे ख्याल से ग्रीन पठाका Supreme Court उसको मानती है या हम सभी भी उनी को उसी को मानेंगे जो pollution नहीं करते हैं non-polluted पठाका जो है उसको green पठाका कहेंगे इस तरह का कोई brand green पठाके के नाम से किसी भी manufacturer का अभी तक ना कोई introduce हुआ है ना कोई market में आया है और जो norms Supreme Court ने दिये हैं के इस पठाके में हर पठाके में ये chemical नहीं होना चाहिए dust नहीं होनी चाहिए या उसको आवाज का decibel point है उसका low level होना चाहिए वो सब जो manufacturing है वो अब हो रही है या अब होगी तो आने वाले सालों में वर्षों में जो भी होगा वो सब Supreme Court माने Supreme Court की जो order आया है उसी के तहथ हम सब लोग बेच पाएंगे और उसी के तहथ हम सब लोग चुटाएंगे लेकिन आदर्श इस वर्ष जो पिछले साल हमारे लेकिन इस बार जो market में stock है गुपता साब मैं ब्यवारिक पक्ष पर आना चाहता हूँ जो market में stock इस वक्त है जो एक आम जनता के साबने विकल्प है क्या उस विकल्प में वो parameter के साथ मौजूद है पटाके या नहीं है और अगर है तो जिन इजेंसियों को काम दिया गया है इसकी monitoring का आपको लगता है कि वाकई वो सही सामान जो सुप्रीम कोट ने कहा है उन parameter पर ही बिख पाएगा या फिर वहां पर भी आप लोगों को दिक्कत हो सकती है कमिदर जी दिक्कत हो सकती है पूरी तरीके से दिक्कत हो सकती है क्योंकि जो parameters आज सुप्रीम कोट ने बताए है वो जो पुराना stock है due to that parameters वो उस पर नहीं उतरता है खराक लेकिन हमारी जो प्ली थी सुप्रीम कोट के साथ appeal करने की कि जो पिछले साल हमारा पठाक का license दिया गया और उसके बाद पांच दिन बाद वो रद कर दिया गया तो उस पांच दिन के अंदर जो हमने पठाका खरीद लिया अपना stock हो गया उस stock को clearance के लिए हमारी प्ली थी कि वह यह stock clear होना चाहिए otherwise यह गलत रास्ते से बिखेगा गलत तरीके से बिखेगा तो जितनी भी authorities हैं वो सब उसके उपर pressure बना के रखेगी और वो काम नहीं हो पाएगा और यह जो दो घंटे का जो सुप्रीम कोर्ट ने हमें time दिया है चुडाने का मेरी पूरी जनता से देश की पूरी जनता से यह appeal रहेगी कि पूरी भरसक कोशिश करके उसी time के अंदर वो पठाका चलाएं ताकि मानने सुप्रीम कोर्ट का जो order है उसकी अवेलना ना हो और हमारे जो भी pollution control वाले जो NGT है या जो भी है मेरा कैन मानना यह है कि पठाके से तो कोई pollution 4% के करीब pollution होता है और जो मेन pollution है जो दिल्ली NCR में एंडिस्ट्रीज लगी हुई है बड़ी बड़ी उसमें रबर जलती है प्लास्टिक वेस्ट जलती है या फिर पंजाब में ब्राली जलती है जो की सुप्रीम कोड के आज के पैरामीटर को पूरा करते हैं चाहे वो वाई प्रोडूशन का मामला हो या फिर ध्वनी मामला सर वो सर उस तरह का पठाका तो अभी तक कोई ना मैंने सुना है ना कोई किसी मैनुफेक्चरर का आया है आया नहीं है चलिए द्वासाब यही सबसे बड़ी सबस्या है कि दिवाली से पहले खुद जो ट्रेडर सुस्टियन के वो कह रहे है कि इस तरह का कोई भी माल ना तो बाजार में है ना मैनुफेक्चरिंग लेवल पर है कैसे होगा इसे लागू करना क्योंकि असल दिक्कत है लागू करने की मुझे लगता है कि अगर पुलिस सतर्क रही तो हो सकता है कि इस साल की दिवाली में वो दो घंटे भी के लिए भी कोई पठाके ऐसे नहीं होंगे जो सुप्रीम कोट के निर्ने के अनुसार ग्रीन की निजाज सकते हैं ठीक है कारण हम देख रहे हैं कि दिल्ली जैसे शहर में अल्रेडी पल्यूशन शुरू हो गया है पंजाब से या हरियाना से जो स्टबल बर्निंग करके आ रहा है अगले साल सरका होते जो हमारे क्रैकर बनाने वाले हैं पठाके बनाने वाले यह वो उसी हिसाब की बनाेंगे और उतनी ही संख्या में बनाेंगे जितना उनको लगता है जिसकी खपत हो सकेगी दो गंटे दिवाली में और दूसरे तैवारों में जो 35 मिनिट के लिए विंडो दी गई है उसी के कारण कोई इतनी मैं जुरूर समझता हूँ कि जो धंदा करते हैं उनके उपर ये थोड़ा सा कठिनाई होगी पर अगर हमने larger good जिसे कहते हैं देखना है देश का सारी जनता की सहत का तो उसके लिए ये अनिवारियता मैं एक चीज कवेंदर जी और कहना चाहूंगा आपने शुरूर में पूछा था कि ये पुलिस ये कैसे enforce कर पाएगी एक अधिकार सरकार को है कहीं पुलिस दूसरे कामों में व्यस्त है तो जैसे कॉलिनी के resident welfare association होती है उनके पदा अधिकारियों को सरकार कह सकती है इस काम के लिए इस दिनों के लिए आपको पुलिस के अधिकार दिये जा रहे हैं आप complain ले सकते हैं आप लोगों को जाके कह सकते हैं मत करिये ये परदेश परदेशों में कब से चल रही है हिंदुस्तान के काईदे में रूल काईदे में इसकी provision है और मेरे हिसाब से ये कोई ज़्यादा training की जरूत नहीं जैसे हमने home guard को अधिकार दिये हो गए home guard को कभी कभी श्रेडिन दी जाती है आपके लोकल संस्था है आड़ ड़ूए सोसाइटी है उनको इसकी जिम्मदारी दी जा सकती है और वो पुलिस के साथ कॉडिनेट करते हुए इस पर अमल कर सकते हैं अमित साहब जो बात हमारे साथ कर रहे थे गुपता जी वो साफ दिखाती है कि इस तरह के ना तो पठाक के बाजार में मैनिफेक्टिंग लेवल में है तो क्या यह माना जाया कि यह सीधे तोर पर नहीं लेकिन पठाकों पर इस बार का बैन है बिलकुल सही है अगर एक भी प्रतिशत इस तरह का फठाका बजार में नहीं होगा जो सुप्रीम कोर्ट ने कहा है अपने अनुसान, उनके निर्ने के अनुसान वो बजार में सेल नहीं हो सकता क्योंकि यह सेल पे उन्होंने बैन लगाया है manufacturing पे ban लगाया है और आगे बाद में three levels पे उन्होंने रोका है ऐसे first तो manufacturing नहीं होगे manufacture हो गए तो sale नहीं हो पाएंगे अगर sale भी कर दिया तो वहाँ पर police authorities की जिम्मवारी होगी कि ऐसे पठाके जो कि सुप्रीम कोट के निर्ने के अनुसान नहीं बने वे हैं वो नहीं बजेंगे यह clear ban है completely और अगर नहीं बनते हैं तो क्या होगा जिन्होंने करोण रुपए का import किया या जिनका manufacturing करने के बाद बाजार में माल पड़ा हुआ है कविज़ जी बात बिलकुल है उसको भी give away करने पड़ेगा सबसे सर्वों पर ही जो है वो अनुछे दिक्षिस है जिसमें अगर उसके लिए करोड़ों का नुकसान भी होता है तो हो उन्होंने यह कहा है उन्होंने कहा है कि हमने cost analysis किया है उसमें पाया है कि जो cost आप कमाते हैं उससे बहुत ज्यादा लोग अपने सहत पर खर्च कर देते हैं उसके बार क्योंकि आपके समझना होगा कि पॉइंट टू पॉइंट फाइफ पीम टू पॉइंट फाइफ है क्या बिल्कुल है अगर यह एक पीम टू पॉइंट फाइफ आज यहां से गिरता है तो एक महीने के बाद में नीचे घिरेगा जमीन पर इतना छोटा इतना माईनीर होता है अपने लंग्स में गया तो कभी भी कोई भी दवाई आपको ठीक नहीं कर सकती तो आपको समझना होगा इस चीज पर और यह कहते वे सुप्रिम कोट ने कहा है अगर करोड़ अनुक्सान होता है तो हो क्योंकि राइट टू लाइफ और राइट टू क्रीन इंवार्मेंट सबसे पहला अधिकार है गुप्ता साब बहुत संक्षेप में क्या यह माना जाए आपके नजरीय समझना चाहूंगा ग्रीन पटाके जिसकी बात आज निर्देश में की गई है वह वाकई लाना आसान है यह जि कि जी मैं यह कहना चाहूंगा 안돼 कि घ्रीन पटाका ऐसी कोई डैफिनेशन नहीं है कि है और हिसाब से वही है नान पोलूटवीट पटाका है वह बन रहे हैं चार पाँश महिने से बं रहे हैं वह कुछ परसेंटेज हैं जो बजार में आएंगी क्योंकि अभी कोई भी बाइंग किसी की भी बाइंग नहीं हुई है नहीं पठाके की पुराने पठाके ही सबने लोकों लेकर के सुप्रीम कोट का जब तक फैसला नहीं आता तो कोई भी आदमी पठाका कैसे खरीद सकता है बेचने के लिए आज ये ओडर आया है तो आज हम ओडर करेंगे और जो भी पठाका है जो आज पर सुप्रीम कोट रूल्स और मेरा बानना ये भी है कि अगर पॉलूशन के लिए हम हम अगर हम पॉलूशन के बारे में नहीं सोच पाते हैं तो हमको हिंदुस्तान का नागरिक होने का कोई हक नहीं है बहुत अच्छी पहले हैं हम सब लोग स्वागत करना चाहिए बलके मैं कहूंगा कि एक दूसरे की तरफ निगार निगरानी रखनी चाहिए ताके आदमी महाँ पर सिर्फ अपने जगह नहीं बलके एक निर्धारत जगह पर जो के एक साधारन लोगों के लिए हो वहाँ पर जाकर ये पठाके चलाएं ताके सभी लोगों का मनुरेंजन हो सके और पूरी कम्यूनिटी का इसका फाइदा मिलेगा सेहत के लिए भी और इसका जो त्योहार पर हर्श और आनन्द का होता है उसमें भी सब को एक बहुत अच्छी एक प्रेड़नार मिलेगी एक चीज़ में और बताना चाहता हूं कि यह जो पी कौपर है और दूसरे और बी तत्व हैं जैसे जिंक है और इंटमेनी है और इस टाइफ के तो इन सब की वज़ए से भी बहुत भारी नुकसान सेयत को पहुँचता है और इस सब का बहुत एक और भी दिक्कत होती है कि पठाखे की वीसे कई दञब हुह जोती है बिकर काफ साथ इस बेहद आहम चर्चा में शामिल होने के लिए और ये समझाने के लिए कि आखिरकार पटाकों को जलाने या बेचने के लिए जो शर्तें सुप्रीम कोर्ट ने लागू की हैं वो जरूरी क्यों है और उन्हें असल में जमीन पर कैसे उतारा जाए और उसमें हमारी और जिम्मेदारी क्या है? और बात आप दरश्चों की राय की हमने करकर दिखाया था चंदे के नए अंदाज यसे लेकर हमारे दरशक हैं कुलदीब जो के लिए लिए भारत में लोक्तंत्र और राजनीतिक शिचिता बनाय रखने के चुनावी चंदे में पाठ दरश्चिता का होना महत्पुना है साथ ही नियाल है और शुनावायों का हस्तक्षे भी जरूरी है जिससे चंदे को एकत्रित करने के लिए किसी पर दबाओ न डाला जा सके हैं तो आप दर्शेक अपनी राय सुझावालोशना यूहीं लिखते रहें कारकम में शामिल करेंगे और हमारे कारकम को आप यूट्वीब पर देख सकते हैं फिलाल आज इतना ही नमस्कार